नमस्कार दोस्तों, आपके सामने लेकर आ गए हैं जॉब 2023, जिसमें आप ट्वेल्थ पास हैं तो उनके लिए ये खुशखबरी है जो आप ये टाइप कर सकते हैं। मैं पूरा link आपके सामने दे दूंगा, किस तरीके से आपको ये फॉर्म भरना है, पूरा डिटेल आपको इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे इस वीडियो में देख सकते हैं IGI airport recruitment 2023 जब डालेंगे तो इस तरीके का पेज ओपन होगा और इस पेज में ये वाला जो link आपके दिख रहा है IGI aviation service private limited, इस पे आपको क्लिक कर लेना। जैसे आपको क्लिक करेंगे तो इस तरीके का पेज आपको सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप उसके एडवर्टाइजमेंट को व्यू देख भी सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश ऑप्शन है, ठीक है। और यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद यहाँ पर अपने एप्लीकेशंस को इस, आ, उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। प्लस आ, उसके बाद जो डिटेल है, डेट है, उसके बेस पे आप उसके एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो रिक्रूटमेंट है इसमें आ, लिखित एग्जाम होंगे, उसके बाद इंटरव्यू होगा, उसके बाद ये सिलेक्शन होगा, ठीक है। साथ ही साथ में इसमें जो सैलरी है वो 25 से 35 तक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन है जो फिल फॉर्म फिलअप करने के लिए इंस्ट्रक्शन है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में इंस्ट्रक्शन है। नीचे जब आएंगे यहाँ पर सेवन इंस्ट्रक्शन है, उसको पढ़ने के बाद यहाँ पे क्लिक here करने के बाद आप यहाँ पे apply now कर सकते हैं। Apply now करने के बाद इस तरीके का डेट आपको देखने को मिलेगा कि ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ है ट्वेल्थ अप्रैल 2023 और इसका लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन का twenty first June, twenty first June last date है, तो इसके पहले ही आप मतलब इसको फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। एग्जामिनेशन का डेट है जो होगा वो भी आपको अनाउंस किया जाएगा, साइट पे आ जाएगा, ठीक है। और उसका रिजल्ट उसके ट्वेंटी डेज के बाद कर दिया जाएगा। यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है, ये नोट डाउन कर सकते हैं। हेल्पलाइन नंबर है और टाइमिंग nine thirty to six P M है, ठीक है। इस तरीके का फॉर्म है। पर्सनल डिटेल पहले फॉर्म भरने के लिए आएगा, जिसमें आपको टाइटल, आपका name, father name, date of birth, nationality, gender, category, marital status और चूज एग्जामिनेशन सेंटर। इसमें अपना अपना एग्जामिनेशन सेंटर जहां पर आपको नजदीक है वहां पर आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। जैसे आपके नजदीक अगर सूरत है तो सूरत कर सकते हो, वडोदरा कर सकते हो, राजकोट कर सकते हो, ठीक है, जहां पर भी आपको नजदीक ये पड़े, ठीक है। क्योंकि ऑल ओवर ये उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और ऑल ओवर इंडिया में ही देखने को मिल जा रहा है, सभी जगह पे ये सेंटर है, ठीक है। यहाँ पर आपका एड्रेस भरना है, जो आपका एड्रेस है, उसके बाद आपका क्वालिफिकेशन डालना है, ठीक है, जिसमें टेंथ का डिटेल आप डालोगे, ट्वेल्थ का डालोगे, और अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो ये ऑप्शनल में है, ठीक है। ट्वेल्थ तक ही है, ट्वेल्थ के बाद भी आपने किया है तो यहाँ पर वो फिल कर सकते हैं। साथ साथ में ये भी ऑप्शनल है, अपना आधार कार्ड या आधार कार्ड का नंबर डालना है या नहीं डालना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डालेंगे तो भी चल जाएगा।
फिर यहाँ पे कुछ सोर्स है जो मेंशन करना है, मतलब ये जो आपको डिटेल दिया जा रहा है वो आपने कहाँ से, मतलब आपको कहाँ से पता चला, यहाँ पे आप बता सकते हो कि अलग अलग सोशल मीडिया बता सकते हो या प्रिंट मीडिया बता सकते हो या अलग जगह से कोई अगर एम्प्लॉय रेफरल रेफरल है तो वहाँ से भी आप बता सकते हो। साथ साथ में ये आपको आ, यहाँ पर आपको फोटोग्राफी आपका सर्व सेव करने के लिए आएगा और साथ साथ में आगे सबमिट करेंगे तो इसका ऑप्शन दिखाएगा, या तो प्रीव्यू भी कर सकते हो कि देख सकते हो कि जो भी आपने भरा वो सही है या नहीं है। तो इस तरीके से आप पूरे डिटेल को समझ सकते हैं, ठीक है। ये स्टार मार्क्स जहां जहां लगे हैं ये मैंडेटरी है, आपको डालने ही है, ठीक है। इस तरीके से डाल के और फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो ये जानकारी अगर आपको अच्छे से मिली है तो जरूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने जो जो दोस्त मित्र हैं उनको भी शेयर करिए कि ताकि उनको भी ये बेनिफिट मिल सके। ऐसे ही जॉब वैकेंसी को आपके सामने लेकर आते रहेंगे और आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। तो हमारे चैनल।